हेलो फ्रेंड्स आज का जो कॉशन है वो है रमन कौर जी का अगस्त फाइल्स आर आलसो इन बैकलॉग देखिए बहुत सारे बच्चों को जो डाउट रहता है कि बैकलॉग फाइल्स किसको कहता है IRCC IRCC एक processing time issue करता है अगर उस processing time से कम समय आपके फाइल को हुआ है अमबैसी में lodge करने के बाद वो count करता है अपने processing time को जैसे अभी का जो latest processing time हो वो 9 week है जिन फाइल्स को 9 week से कम समय हुआ है lodge किये होए वो files backlog में count नहीं होगी और जिन फाइल्स को 9 week से ज़्यादा समय हो चुका है वो सारी फाइल्स को backlog में count करता है तो ऐसा नहीं है कि backlog files का result नहीं आएगा जहां बहुत time लगेगा result किसी भी file का जो भी file चाहे एक दिन पहले lodge हुए चाहे एक साल पहले lodge हुए किसी का result कभी भी आ सकता है मगर जो counting है जो data आपके सामने आता है backlog files का वो सिर्फ इस चीज़ पर depend करता है कि वो file कब lodge होई और उस समय processing time क्या चल रहा है Thank you so much